हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। और आज हम जानेंगे कि गाड़ी चलाने से पहले गाड़ी के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर लोग गाड़ी की नॉलेज नहीं होती, वो गाड़ी चलाना सीखना स्टार्ट कर देते हैं, फिर बाद में पूछते हैं कि गाड़ी के अंदर इसका क्या होता है, मतलब इसका क्या मतलब होता है। इसलिए हमें गाड़ी चलाने से पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन तो ज़रूर मालूम होनी चाहिए। और इस वीडियो में आपको मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन दूंगा, तो प्लीज़ बने रहिए मेरे वीडियो में। अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना और वीडियो को पूरी एंड तक ज़रूर देखना।
नहीं।
और हम अपनी गाड़ी के अंदर जाते हुए, जैसे कि आप देख सकते हो, मैं अपनी गाड़ी का गेट खोल रहा हूँ। और जैसे आप देख सकते हो, मैं गाड़ी में बैठ चुका हूँ। ये गाड़ी की स्टीयरिंग, ये गाड़ी का स्टूडियो और ये एसी के पैनल और ये गियर बॉक्स, नीचे क्लच, ब्रेक और एस्केलेटर। और सबसे पहले गाड़ी में बैठने से पहले हमें तीनों को टच करने के बाद भगवान का नाम लेना चाहिए कि हमें अच्छे से हमारी यात्रा हो और अच्छे से हम ड्राइव करें। सबसे पहले कोई भी शुभ काम करने से पहले हमें भगवान का नाम लेना ज़रूरी है। अब हम स्टार्ट करते हैं गाड़ी की कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन जो आपको पता होना चाहिए। ये जो फर्स्ट है, जैसे ये जो मेरे पैर के नीचे है, आप देख सकते हो, इसको क्लच बोलते हैं। ये ज़रूर आपको याद रखना चाहिए, आपको नॉर्मल बात है ये। अगर जैसे आप याद रखोगे इसको कि आगे जाके आपको ही फ़ायदा होगा। ये हमारा पहला जो होता है ये क्लच होता है और ये ब्रेक होता है और ये एस्केलेटर होता है, जिसको आप रेस बोलते हो। ये ब्रेक, ये रेस वाला, इससे हम रेस देते हैं गाड़ी की, और ये क्लच पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये ये हमारा गियर बॉक्स। जैसे इसमें आप देख सकते हो, first gear, second, third, fourth, fifth ऊपर है और रिवर्स नीचे है। ये हमारा गियर बॉक्स है। इसे हम क्लच दबा के गियर शिफ्टिंग करते हैं, जैसे कि आपको इसके बारे में भी नॉलेज होना चाहिए। और ये हमारा हैंड ब्रेक, ये हमारा हैंड ब्रेक जैसे कि आपने देखा अभी। और ये हमारा एसी के पैनल जैसे कि आप देख सकते हो। और ये हमारा स्पीकर, इसमें हम गाने भी सुन सकते सकते हैं। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो हमें क्या सबको भी, जो नए नए ड्राइविंग सीखना चाहते हैं उन सबको ये बेसिक इन्फॉर्मेशन तो पता होना चाहिए। और ये हमारे डोर, जिससे हम डोर खोल सकते हैं। हर गाड़ी में अलग-अलग तरीके से होता है, क्योंकि छोटी गाड़ी होती है उसमें ऑटोमेटिक डोर नहीं होते, किसी में हैंडल वाले भी होते हैं। जैसे कि आपको
अरे कहना क्या चाहते हो?
इस टाइम मैं सीट के ऊपर बैठ चुका हूँ और ये हमारी सीट थोड़ी दूर है तो हमें इसको आगे करना होगा। तो हम नीचे की तरफ है, सीट के नीचे, इसको हम ऊपर की तरफ, ये जो दे रखा है इसको हम ऊपर की तरफ करेंगे और आगे की तरफ खींचेंगे। और आगे की तरफ खींचने के बाद हम पूरे क्लच, ब्रेक और रेस के पास आगे पहुंच गए हैं। तो आप भी अपनी हाइट के हिसाब से अपनी सीट एडजस्ट कर सकते हो और उस हिसाब से अपनी ड्राइविंग भी अच्छे से कर सकते हो। इसलिए ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको ज़रूर होनी चाहिए। और कभी भी गाड़ी चलाने से पहले आप होपलेस ना हो, घबराए ना, अच्छे से अपनी ड्राइव करें और भगवान का नाम लेके करें, जल्दबाजी कभी ना करें। राइट साइड में गाड़ी के इंडिकेटर के लिए और लेफ़्ट साइड में गाड़ी के वाइपर के लिए, ये गाड़ी के वाइपर के लिए है और ये इंडिकेटर के लिए है। ये जो बीच में है ये पूरा हॉर्न है, इसको हम कहीं से भी यूज कर सकते हैं। ये हॉर्न की मात्रा में, जैसे कि आप देख सकते हो इस वीडियो में, ज़्यादातर गाड़ियों में की लगती है, मगर इस गाड़ी में की नहीं लगती क्योंकि इसमें सेल्फ स्टार्ट है, ये लिखा हुआ है, ये जो आपने देख रखा है, इसको दबाने के बाद गाड़ी आपकी स्टार्ट हो जाएगी। इसलिए मगर जो कम बजट की गाड़ी है उसमें ज़्यादातर की का ऑप्शन ही मिलता है, ऐसे सेल्फ बटन नहीं मिलता। आप कभी भी गाड़ी चलाते हो तो कभी भी बिल्कुल घबराए ना, अपनी गाड़ी आराम से चलाए, भगवान का नाम लेके चलाए, क्योंकि जल्दबाजी करने से हमको हमारा घाटा हो सकता है और हम किसी और का नुकसान भी कर सकते हैं। इसलिए हमें गाड़ी चलाते टाइम हमें अपनी गाड़ी को आराम से चलाना चाहिए, कभी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जल्दबाजी करने से किसी ना किसी का नुकसान ही होगा। तो आजकल के नए नए जो ड्राइविंग सीखते हैं वो अपनी गाड़ी बड़ी तेज़, बड़े रफ चलाते हैं कि सामने वाली गाड़ी हमसे आगे कैसे निकल गई, इसलिए वो बड़ी तेज़ गाड़ी चलाते हैं। तो प्लीज़ अपनी गाड़ी आराम से चलाएं, बिल्कुल तेज़ ना चलाएं है तो घाटा हम दोनों का ही है। इसलिए गाड़ी चलाते समय आराम से अपनी ड्राइविंग करें और यातायात नियमों का पालन करें, क्योंकि कानून हमारे लिए बना है, इसलिए हम उसका पालन नहीं करेंगे तो कौन करेगा। इसलिए हमें यातायात नियमों का पालन करना चाहिए और गाड़ी हमें आराम से चलानी चाहिए। आपको पता लग गया होगा, अगर आप फर्स्ट टाइम गाड़ी चलाते हैं तो कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन गाड़ी के बारे में होनी चाहिए। हर किसी को ये जानकारी होनी चाहिए कि गाड़ी चलाते समय हमें ये सब जानकारी अवश्य होनी चाहिए। I hope आप समझ गए होंगे, गाड़ी चलाते वक्त आपको इन सब के बारे में ज़रूर नॉलेज होनी चाहिए। और आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। अभी हम नए यूट्यूबर हैं, हमको और सीखना है, इसलिए हम और सीख सीख के वीडियो बना रहे हैं। तो प्लीज़ आप सपोर्ट करना, आप सपोर्ट करोगे तभी तो हमें हिम्मत आएगी, तभी हम और अच्छे अच्छे वीडियो आपको देखने को मिलेगी हमारी। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you, thank you आप सभी का।